नमस्कार दोस्तों, AjaySahuOnlineClasses में आप सभी का स्वागत है। आज हम देखेंगे 2 से 7 सितंबर का साप्ताहिक छत्तीसगढ़ का करंट अफेयर। ये कुछ हमारे सोशल लिंक है जिनसे आप जुड़ सकते हैं। टेलीग्राम चैनल को फॉलो करने से डेली हमारे नोटिफिकेशन वीडियो के आपको मिल जाएंगे। साथ ही हमारे जो पेड कोर्सेस हैं वो हमारी वेबसाइट www.ajaysahu.com में आपको मिल जाएगा। ठीक है, सबसे जो पहला क्वेश्चन है वो है नई फिल्म सिटी कहाँ बनेगी। ठीक है, तो जो नई फिल्म सिटी है वो रायपुर में बनेगी। इसके लिए 70 एकड़ में जो है इसका जगह देखा गया है। ये जंगल सफारी के आसपास जो है बनेगा। और साथ ही फिल्म जो अभी छत्तीसगढ़ में जो भी बनेगा उसमें 70% जो राशि है वो सरकार के द्वारा देने पर विचार किया जा रहा है। ठीक है, साथ ही दाऊ मंदराजी जो फिल्म है उसको टैक्स फ्री करने की घोषणा भी की गई है। ठीक है, और जो यहाँ छत्तीसगढ़ में जो फिल्म बनेगी उनके लिए नई फिल्म नीति का निर्माण भी किया जाएगा। तो ये जो चीज़ें हैं ये फिल्म के बारे में है, तो इनमें से कोई भी पॉइंट, ये सारे पॉइंट आपको याद रखने हैं। ठीक है, कुछ भी एग्जाम में आ सकता है। आपका विश्वास योजना किस चीज़ से संबंधित है? ठीक है, पहला है जीएसटी, दूसरा है पुलिस सहायता, तीसरा है बीमा, चौथा इनमें से कोई नहीं। तो जो इसका सही आंसर है वो है जीएसटी। जीएसटी के पहले जो बकाया जो भी टैक्स है उसको अदा करने के लिए आपका विश्वास योजना लाया गया है। इसका जो मेन डेट है वो 1 सितंबर से स्टार्ट होगा। इसमें पुराने जितने भी प्रकरण हैं उसका निराकरण किया जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट जो हमारा क्वेश्चन है, कितने महिला खिलाड़ियों को खेल अलंकरण पुरस्कार मिला है? ठीक है, तो ऑप्शंस है आपके पास, मैं डायरेक्ट आंसर बताता हूँ। टोटल जो है 53 खिलाड़ियों को सम्मानित किया गया है, मेल फीमेल दोनों, जिसमें महिला 35 हैं और 18 पुरुष है। ठीक है, तो 35 महिला खिलाड़ी एवं 18 पुरुष खिलाड़ी को इसमें शामिल किया गया है। 29 अगस्त को खेल दिवस के अवसर पर यह जो पुरस्कार है वो प्रदान किया गया है, जिसमें कुल जो पुरस्कार की राशि है वो है 1,05,68,000 रुपये। तो ये डेटा आपको खास इंपॉर्टेंट है, याद रखना चाहिए। नेक्स्ट जो हमारा क्वेश्चन है वो है दुनिया के सबसे प्रदूषित शहर में किन दो शहरों का नाम जो है हुआ है। ठीक है, हमारे छत्तीसगढ़ से तो रायगढ़, कोरबा, ये दोनों जो शहर हैं ये दुनिया के सबसे प्रदूषित शहर में कोरबा का स्थान है 17वां और रायगढ़ का स्थान है 48वां। ठीक है, तो ये नासा ने दुनिया के 50 सर्वाधिक शहरों में कोरबा और रायगढ़ को शामिल किया है। ये ग्रीन पीस का जो रिपोर्ट है उसके अनुसार है ये। तो दुनिया के लगभग 91% जो आबादी है वहाँ पर जो वायु है वो प्रदूषित है। और ये जो 91% जो आबादी है वहाँ डब्ल्यू एच ओ के जो भी दिशा निर्देश हैं उनसे ये जो है वायु जो प्रदूषण है वो बहुत ही अधिक मात्रा में है।
इन्हीं वायु प्रदूषण के कारण प्रतिवर्ष बयालीस लाख लोग मरते हैं और सबसे ज़्यादा जो है सल्फर का उत्सर्जन जो होता है सल्फर डाइऑक्साइड के रूप में भारत में होता है। तो ये वायु प्रदूषण से संबंधित जो रिपोर्ट है ये आपके बहुत काम के लायक है, ये आपके ऐसे में भी काम आएगा, ठीक है। चूँकि पेपर सेवन यानी कि जी एस फोर में इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन से संबंधित क्वेश्चन आते हैं तो थोड़ा सा डब्ल्यू एच ओ के बारे में देखते हैं। विश्व स्वास्थ्य संगठन विश्व के देशों के स्वास्थ्य संबंधी समस्याओं पर आपसी सहयोग के लिए जो है ये संस्था का निर्माण किया गया है। इसमें विश्व के एक सौ तिरानवे देश शामिल हैं, ठीक है। इस संस्था की स्थापना 7 अप्रैल 1948 को की गई थी और इसमें संसार के लोगों का स्वास्थ्य को स्तर को ऊंचा रखना इसका मुख्य उद्देश्य है, ठीक है। इसका जो मुख्यालय है वो जिनेवा शहर में है, जो कि स्विट्ज़रलैंड में है, और इसके जो मुख्य जो हैं वो हैं डॉक्टर टेड्रोस अधानम गेब्रेसस, ठीक है। तो ये इसके महानिदेशक हैं। नेक्स्ट हमारा जो क्वेश्चन है वो है नई रेल परियोजना का काम शुरू होने वाला है, तो वो कौन सी नई रेल परियोजना है? तो रावघाट परियोजना और दूसरा है बलौदा बाजार नया रायपुर दुर्ग परियोजना। तो ये दो जो परियोजना है, पहला ए और बी दोनों आएगा इसका आंसर, रावघाट परियोजना और बलौदा बाजार नया रायपुर दुर्ग परियोजना। इसके लिए तैंतीस सौ करोड़ की मंजूरी जो है केंद्र केंद्रीय मंत्रालय ने दी है। रावघाट को आप जानते ही होंगे कि ये लौह अयस्क के लिए प्रमुख स्थान है। सरगुजा के महिला उद्यमी बहुउद्देशीय सहकारी समिति ने किसके साथ साझेदारी की है? ठीक है, तो इसका डायरेक्ट आंसर बताता हूँ, अमेजन के साथ किया है। अमेजन के साथ जो है सरगुजा की ये समिति पर्यावरण अनुकूल प्रोडक्ट बेचेगी, जिन प्रोडक्ट में बैग, कपड़े इत्यादि होंगे, ठीक है। तो ये आपको बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसको याद रखना है कि सरगुजा के महिला उद्यमी जो है अमेजन के साथ जो है साझेदारी करेंगे। वर्ल्ड जूनियर बैडमिंटन चैंपियनशिप के लिए भारतीय टीम में किसका सिलेक्शन हुआ है? ठीक है, तो इसका आंसर है ईशान भटनागर का चयन हुआ है। ईशान भटनागर रायपुर से हैं और ये 30 सितंबर से 13 अक्टूबर तक रूस के कजान में होगा, ठीक है, वर्ल्ड बैडमिंटन जूनियर चैंपियनशिप, ठीक है। नेक्स्ट हमारा जो क्वेश्चन है वो आर्थिक सर्वेक्षण से है, क्योंकि आर्थिक सर्वेक्षण से बहुत सारे क्वेश्चन आते हैं, कोई भी वनडे एग्जाम हो या प्रीलिम्स हो, तो इसको हम देखेंगे, ठीक है। 2018-19 के अनुसार आर्थिक सर्वेक्षण 2018-19 के अनुसार सेवा क्षेत्र में पिछले विगत पाँच वर्ष में यानी कि 2014-15 से लेकर के 2018-19 तक के औसत वृद्धि दर कितनी रही, ठीक है। तो ये क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है, तो इसका आंसर मैं डायरेक्ट बताता हूँ। सेवा क्षेत्र में 5.87 की प्रतिशत की वृद्धि पिछले पाँच वर्ष में हुई है, ठीक है, 5.87। साथ ही कृषि और उद्योग का हम देख लेते हैं, तो कृषि क्षेत्र में जो है 5.34 परसेंट का हुआ है और उद्योग में 4.07, ये पिछले पाँच वर्षों का एवरेज है, ठीक है।
जून 2018 तक छत्तीसगढ़ में बैंकों की संख्या कितनी है? तो ये क्वेश्चन भी बहुत बार आता है, तो इसको आपको याद रखना है। तो इसका आंसर मैं बताता हूँ, जो जून 2018 तक बैंकों की संख्या सैंतालीस है, जिनमें उनकी शाखाओं की संख्या सत्ताईस टू सेवन सेवन नाइन है, ठीक है, दो हज़ार सात सौ उन्यासी। एटीएम की संख्या तीन हज़ार दो सौ छः है। तो ये जो है मुख्य रूप से ये डेटा काम आएगा आपके एग्जाम में, तो इसको आपको याद रखना है। छत्तीसगढ़ में जिला सहकारी बैंकों की संख्या कितनी है? ठीक है, तो ये क्वेश्चन भी आता है। तो जिला सहकारी बैंकों की संख्या सात है, जिनकी शाखाएं दो सौ पैंसठ है। और सबसे इम्पोर्टेंट जो क्वेश्चन है वो है प्राथमिक कृषि साख समिति कितनी है? तो एक हज़ार तीन सौ तैंतीस है, ठीक है। धान उपार्जन केंद्र कितने हैं? तो एक हज़ार नौ सौ नवासी है, ठीक है। तो ये आपको याद रखना है। इकतीस अगस्त 2018 की स्थिति में जन धन खातों की संख्या की स्थिति क्या है? ठीक है, तो ये क्वेश्चन भी बहुत बार आता है। तो इसका आंसर है एक करोड़ तैंतीस लाख तेईस हज़ार आठ सौ बयासी खाते इकतीस अगस्त 2018 की स्थिति में है छत्तीसगढ़ में, ठीक है। और जन धन योजना स्टार्ट कब हुई थी? तो ये हुई थी 28 अगस्त 2014 को। इसका मुख्य उद्देश्य था वित्तीय समावेशन के लिए, ठीक है। तो ये आपको याद रखना है कि एक करोड़ तैंतीस लाख तेईस हज़ार आठ सौ बयासी खाते खुले गए हैं, ठीक है। नेक्स्ट हमारा जो क्वेश्चन है वो मावली मेला जो है कहाँ लगता है, ठीक है। तो इसका आंसर है नारायणपुर। किंवदंतियों के अनुसार ये मेला करीब 800 वर्षों से लग रहा है। मावली मेले में मुख्य रूप से जो जीवन उपयोगी सामान है वो उस चीज़ की दुकान लगते हैं। तो मुख्य रूप से इसका जो प्लेस है वो याद रखना है आपको कि ये नारायणपुर में लगता है, ठीक है। लास्ट हमारा जो पॉइंट है वो है प्रशासनिक शब्दावली जो हमारे मेंस में आता है, उसके लिए मैंने एक एक वर्ड यहाँ पर आपके लिए लाया है। इसी प्रकार से हर वीडियो में एक एक वर्ड हम सीखेंगे। तो अवज्ञा, तो अवज्ञा का जो छत्तीसगढ़ी में जो है मतलब है, ट्रांसलेशन है, वो है नहीं मानना या विरोध ढकना, ठीक है। तो ये क्वेश्चन मेंस में आता ही है लैंग्वेज पेपर में, तो ये आपको याद रखना है। अवज्ञा मतलब क्या होता है? नहीं मानना या विरोध ढकना छत्तीसगढ़ी में। एक क्वेश्चन है आपके लिए, लोकाक्षर पत्रिका के प्रकाशक कौन है, ठीक है। तो इसका आंसर आपको देना है, कोई ऑप्शन नहीं है। और साथ ही मैंने पिछले क्वेश्चन में पूछा था कोई विद्रोह का नेतृत्व किसने किया है, तो सभी ने सही आंसर दिया है नांगुल दोरला, ठीक है। तो वीडियो को इसी प्रकार से देखने के लिए धन्यवाद, और अगर अच्छा लगे तो लाइक और शेयर करें। Thank you.